Hey guys, welcome to the 28th lecture of the chapter Morphology of Flowering Plants. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे Liliaceae Family के बारे में। तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखो, अगर हम बात करें Liliaceae Family की, तो ये फैमिली इंपॉर्टेंट फैमिली है, एनसीईआरटी का फैमिली है। एनसीईआरटी में डिटेल में इस फैमिली के बारे में जिक्र किया गया है, तो आप अच्छे से पढ़ेंगे। Liliaceae Family मोनोकॉट का फैमिली होता है, मोनोका, मोनोकॉट क्लास होता है। हमें पता है एंजियोस्पर्म जो कि प्लांट किंगडम का एक डिवीजन है, वो दो क्लासेस में बटा है, मोनोकॉट और डाइकॉट। Liliaceae Family जो है ये मोनोकॉट क्लास का फैमिली है। ओके, अब Liliaceae Family की इन्फ्लोरिसेंस की बात करें, यानी कि Liliaceae Family में जो मेंबर्स होते हैं उनमें फ्लावर का अरेंजमेंट कैसा होता है। इन्फ्लोरिसेंस का मतलब क्या होता है? Arrangement of flower on the peduncle. तो अरेंजमेंट जो होता है वो होता है फ्लावर का सॉलिटरी होता है, साइमोज होता है और हमेशा ऑफन अम्बेलेट क्लस्टर्स के फॉर्म में प्रेजेंट होता है फ्लावर्स। इसका मतलब क्या है समझेंगे। एनसीईआरटी में आपको एलियम सेपा, जिसका कॉमन नाम है अनियन, इसका फिगर दिया है। अनियन जो है Liliaceae Family का मेंबर है, ठीक है। अब यहाँ पे तो ये अनियन है, मैं वापस से एक अनियन बनाया हूँ बगल में कुछ ऐसा। इस अनियन में मैंने स्टेम को दिखाया है और स्केप को दिखाया है। अब ये स्केप क्या होता है? देखो, अनियन पकड़ो या गार्लिक पकड़ो, ठीक है, एक ही है, एक ही तरह देखने में एक ही जैसा होता है ना। अनियन गार्लिक एक ही फैमिली का मेंबर है, Liliaceae Family का मेंबर है। अब सुनो, जब तुम अनियन को एकदम पूरा छीलोगे, एकदम पूरा हटा दोगे सारा जितना भी उसका फ्लेशी पार्ट है, तो अंदर में तुम्हें एक लंबा सा दिखेगा ग्रीन कलर का स्ट्रक्चर, जिसे हम कहते हैं स्केप। गार्लिक में अगर जो गार्लिक होता है, लहसुन, सारे जो छोटे छोटे लहसुन के जो कली है छोटे छोटे, क्या कहते हैं उसको, उसको हटा दो, ठीक है, तो तुम्हें बीच में एक स्केप मिलेगा, एक लंबा सा स्टेम लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा जिसे कहते हैं स्केप, ठीक है। ये जो स्केप है इसके ऊपर अनियन का जो फ्लावर है, जो फ्लावर है ये अरेंज होता है। फ्लावर का अरेंजमेंट कैसा होता है? फ्लावर का अरेंजमेंट होता है कैसा? सॉलिटरी साइमोज या ऑफन अम्बेलेट क्लस्टर्स, समझेंगे। इस तरीके से फ्लावर अरेंज्ड होता है। एक यहाँ पे ब्रांच निकला, टिप पे फ्लावर आया, ब्रांच मैच्योर हो गया, इस ब्रांच से एक और ब्रांच निकला, इसके टिप पे फ्लावर आया, ये ब्रांच भी मैच्योर हो गया। फिर एक यहाँ पे एक ब्रांच निकला, टिप पे फ्लावर मैच्योर, ब्रांच निकला, टिप पे फ्लावर मैच्योर, ऐसे करके कुछ इस तरीके से फ्लावर अरेंज्ड होता है। जैसे अगर मैं बना के दिखाऊं तो कुछ ऐसा, ये जो फ्लावर है यहाँ पे मैंने बना दिया अनियन के ऊपर। अब ये देखो, इसको कहते हैं, ये जो तुम देख रहे हो, इसको अगर मैं यहाँ पे बनाऊं तो कुछ इस तरीके से अरेंज्ड है। देखो, एक ब्रांच निकला, टिप पे फ्लावर, एक ब्रांच निकला, टिप पे फ्लावर। अब इसी को मैं कंप्रेस कर दूं तो कुछ ऐसा दिखेगा, राइट। कंप्रेस करके छोटा कर दूं तो कुछ ऐसा दिखेगा। और ये जो अरेंजमेंट है फ्लावर का, इसे हम कहते हैं साइमोज अरेंजमेंट। अगर आपको इन्फ्लोरेसेंस वाला लेक्चर याद हो तो मैंने कहा था इन्फ्लोरेसेंस जो होते हैं, इन्फ्लोरेसेंस यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, साइड साइड में लिखते हुए चल रहा हूँ। इन्फ्लोरेसेंस जो होते हैं ये दो तरह के होते हैं, दो तरह के, एक रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस और एक साइमोज इन्फ्लोरिसेंस, ठीक है। साइमोज में क्या होता है, देखो एक ब्रांच निकला, ऐसे टिप पे फ्लावर आ गया, ये ब्रांच मैच्योर हो गया, फिर एक और ब्रांच निकला, इसके टिप पे फ्लावर आ गया, ब्रांच मैच्योर हो गया। जो कि देखो एक टाइम पे सिर्फ एक ब्रांच निकल रहा है और उसके टिप पे फ्लावर आ जा रहा है और ब्रांच मैच्योर हो जा रहा है। फिर उसके बाद देखो फिर एक एक ब्रांच निकल रहा है, तो क्या एक एक ब्रांच करके निकल रहा है, तो ऐसे साइमोस को हम कहेंगे मोनोकैजियल। मोनो मतलब वन, मोनोकेजियल या मोनोचेजियल भी कह सकते हो। मोनोकेजियल साइमोस क्यों कहा, क्योंकि एक टाइम पे देखो एक ब्रांच निकल रहा है और फिर वो उस पर टिप पे फ्लावर आ रहा है और मैच्योर हो जा रहा है। फिर जब ये ब्रांच मैच्योर हो गया, फिर ये ब्रांच निकल रहा है, टिप पे फ्लावर आ रहा है। तो ऐसे साइमोस को हम कहते हैं मोनोकेजियल साइमोस। और इसमें भी अगर और डिटेल में टाइप पूछ ले तो स्कॉर्पियोइड साइम कहेंगे हम इसे, स्कॉर्पियोइड साइम। ओके, अब यही साइम, यही जो हमारा साइमोज है, साइमोज इन्फ्लोरेसेंस है, इसको मैं कंप्रेस कर दूं तो कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है, कुछ ऐसा दिखेगा, और इसे हम कहेंगे अम्बलेट क्लस्टर। अम्बलेट क्लस्टर क्यों कहा हमने, देखो अम्ब्रेला शेपेड लग रहा है, अम्ब्रेला की तरह लग रहा है ना देखने में, अम्ब्रेला छाते की तरह, umbellate cluster. Excuse me, now remember one thing, umbellate cluster, umbel किसमें बनता है, रेसिमोज में। जब हम रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस को डिटेल में पढ़ रहे थे तो हमने उसमें पढ़ा था अम्बल रेसिमोज के बारे में। देखो ये रहा रेसिमोज अम्बल, रेसिमोज अम्बल। तो अम्बल किसका टाइप है, रेसिमोज का टाइप है, रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस का, जिसे हम ट्रू अम्बल कहते हैं। ट्रू अम्बल किसमें, रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस में हमें ट्रू अम्बल, रेसिमोज जो इन्फ्लोरेसेंस होता है उसका एक टाइप है अम्बल, रेसिमोज अम्बल, जिसे हम कहते हैं ट्रू इन्फ्लोरेसेंस। बट क्या आपको यहाँ पे साइमोज का अम्बल दिख रहा है? साइमोज अम्बल, साइमोज के, साइमोज के अंदर अम्बल जो है उसे हम क्या कहेंगे, साइमोज अम्बल कहेंगे, cymose umbel. Now remember one thing, racemose के अंदर, रेसिमोज इन्फ्लोरेसेंस के अंदर रेसिमोज अम्बल का टाइप पढ़ते हैं हम लोग, और इसे हम कहते हैं true umbel, true umbel. But जो कि यहाँ पे देखो साइमोज में हमें यहाँ पे अम्बलेट क्लस्टर दिख रहा है, cymose, umbellate cluster of cymose, तो इसे हम कहेंगे क्या, फॉल्स अम्बल। साइमोज में हमें फॉल्स अम्बल देखने को मिलता है, ओके, फॉल्स अम्बल। और इसी का एक और नाम है स्कैपिजेरस अम्बल, अम्बलेट क्लस्टर। देखो अम्बलेट क्लस्टर किसका बना, साइमोस इन्फ्लोरेसेंस का, साइमोस का, तो हमने कह दिया क्या, साइमोज अम्बल। इसे स्कैपिजेरस अम्बल भी कहा जाता है, लेकिन हमेशा याद रखना ट्रू अम्बल जो है वो रेसिमोज में बनता है, रेसिमोज में जो रेसिमोज टाइप है इन्फ्लोरेसेंस का, इसमें हमें ट्रू अम्बल देखने को मिलता है। साइमोज में हमें फॉल्स अम्बल देखने को मिलता है liliaceae family के अंदर। ओके, तो NEET में क्वेश्चन कैसे आएगा? <coughs> NEET में आपसे सवाल पूछेगा कि in garlic and onion the umbellate cluster that are form they are of which type. Option में आ जाएगा रेसिमोज और साइमोज। अब आपने पढ़ के रखा है कि रेसिमोज के अंदर अम्बल आता है, तो आप खटाक से रेसिमोज में टिक करके आ जाओगे और आपका क्वेश्चन जो है, सवाल जो है हो जाएगा गलत। ठीक है, क्योंकि आपको एक्स्ट्रा नॉलेज जो है वो रखना है, ठीक है, तभी आप मेजोरिटी से ऊपर रह पाओगे, ठीक है। अगर पूछेगा मोनोकॉट डाइकॉट कौन से डिवीजन का क्लास है तो आप सबको ही बोल देगा एंजियोस्पर्म का, लेकिन ऐसे सवाल में NEET आपको फंसाता है। अनियन और गार्लिक में जो अम्बलेट क्लस्टर देखने को मिलते हैं वो साइमोज अम्बल होते हैं, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना, in garlic and in onion the umbellate clusters that are formed they are not of racemose type, they are of cymose type, okay. तो देखो इतनी सी बात को समझाने के लिए इतना कुछ खिचड़ी पकाना पड़ा। तो इन्फ्लोरेसेंस कैसा है, सॉलिटरी। सॉलिटरी क्यों है, देखो सॉलिटरी इसलिए क्योंकि देखो सिंगल फ्लावर, सिर्फ एक फ्लावर है, सिंगल फ्लावर, इसलिए सॉलिटरी। साइमोज क्यों कहा हमने, साइमोज, साइमोज हमने कहा क्योंकि देखो यहाँ पे हमें साइमोज इन्फ्लोरेसेंस देखने को मिल रहा है, साइमोज अम्बल देखने को मिल रहा है, साइमोज अम्बल इन्फ्लोरेसेंस साइमोज है और किस तरीके से अरेंज्ड है, अम्बलेट के फॉर्म में, लेकिन ये अम्बल कैसा है, फॉल्स अम्बल है, इसलिए साइमोज। और ऑफन अम्बलेट क्लस्टर, ये अम्बलेट क्लस्टर है, किस टाइप का अम्बलेट क्लस्टर है, साइमोज टाइप का अम्बलेट क्लस्टर है। ऐसे तो अम्बल रेसिमोज में होता है जो कि हमने पढ़ रखा है, ट्रू अम्बल जिसे हम कहते हैं, बट liliaceae family के अंदर हमें फॉल्स अम्बल भी देखने को मिल गया जो कि साइमोज अम्बल है। नेक्स्ट पॉइंट देखो, फ्रूट की अगर हम बात करें तो liliaceae family में फ्रूट कैसा होता है, कैप्सूल या रेयरली बेरी फ्रूट होता है। कैप्सूल फ्रूट या बेरी फ्रूट हमें देखने को मिलता है liliaceae family के मेंबर में। नेक्स्ट पॉइंट इज सीड्स। बात करें सीड की तो एंडोस्पर्मिक सीड होते हैं। मैंने ऑलरेडी आप लोग को कह के रखा है कि मोनोकॉट फैमिली में जो मेंबर्स होंगे, members of monocot family, mostly monocots are endospermic, ठीक है, बोल के रखा है ना, mostly monocots are endospermic and mostly dicots are non endospermic. Liliaceae family is a family of monocot class. तो liliaceae family के अंदर जो मेंबर होंगे उन मेंबर में जो सीड्स होंगे वो सीड कैसा होगा, वो होगा एंडोस्पर्मस, यानी कि एंडोस्पर्मिक। नाउ यहाँ पे तो हमने क्या देखा, इन्फ्लोरेसेंस देखा, फ्रूट देखा, सीड देखा। चलो अब अगले स्लाइड में बढ़ते हैं और liliaceae family का फ्लोरल अरेंजमेंट देखते हैं, floral representation. Moving on to the next slide. चलो अब हम देखते हैं फ्लोरल रिप्रेजेंटेशन, यानी कि फ्लोरल डायग्राम liliaceae family का। liliaceae family में आपको ये रहा, ये रहा floral diagram, floral representation Liliaceae family के फ्लावर का। इसमें आपको देखने को मिलेगा पेरियंथ। पेरियंथ होता क्या है, मैंने तो ऐसे बहुत बार बोल दिया, लेकिन यहाँ पे एक बार और अच्छे से समझा देता हूँ। यूजुअली देखो डाइकॉट को जब हम पढ़ रहे थे तो डाइकॉट क्लास के अंदर जितने भी फैमिली थे उनका जो मेंबर था, यानी कि उनका जो एग्जाम्पल था, वो सारे फ्लावर जो थे वो सारे फ्लावर में आपको कैलिक्स कोरोला देखने को मिल रहा था। लेकिन liliaceae family जो कि मोनोकॉट क्लास का फैमिली है, Liliaceae family के जो फ्लावर यानी कि मोनोकॉट फैमिली के जो मेंबर होते हैं, जो एग्जाम्पल होते हैं, उनमें आपको कैलिक्स या कोरोला देखने को नहीं मिलता है, उसमें आपको देखने को मिलता है पेरियंथ। अब होता क्या है ये पेरियंथ, देखो मैंने यहाँ पे एक ट्यूलिप बनाया, एक रोज बनाया। ट्यूलिप जो होता है वो मोनोकॉट क्लास का, मोनोकॉट फैमिली का मेंबर है। जैसे लिलियसी क्या है, मोनोकॉट क्लास का फैमिली है, और ट्यूलिप जो है ये हमारा Liliaceae Family का एक एग्जाम्पल है। ओके, और रोज डाइकॉट क्लास का फैमिली, उसका एक एग्जाम्पल है रोज। ठीक है, डाइकॉट के अंदर रोज, मोनोकॉट के अंदर ट्यूलिप। अब मैं आपको बोलूं कि अच्छा बताओ रोज में कौन सा सेपल है कौन सा पेटल है, तो तुम आराम से बोल दोगे कि भैया ये जो है ये सेपल है, और होल ऑफ सेपल को भैया हम कहते हैं कैलिक्स, और ये जो है ये भैया टेपल है, सॉरी पेटल है, पेटल, और होल ऑफ पेटल को हम कहते हैं कोरोला। लेकिन अगर मैं तुम्हें बताऊं, पूछूं कि अच्छा बताओ ट्यूलिप में कौन सा कैलिक्स है कौन सा कोरोला है, तो तुम कंफ्यूज ही आ जाओगे, तुमको समझ में ही नहीं आएगा कौन सा कैलिक्स कौन सा कोरोला। देखो जूम कर देता हूँ, खुद ही देख लो, बताओ कौन सा कैलिक्स है कौन सा कोरोला है। रोज में तो तुम आराम से बता दिए थे। तो ट्यूलिप में जो कि एक मोनोकॉट फैमिली का मेंबर है, हम आराम से डिस्टिंग्विश कर ही नहीं पाते हैं कि कौन सा कैलिक्स है कौन सा कोरोला है, यानी कि कौन सा सेपल है कौन सा पेटल है। तब हम क्या कहते हैं, ऐसे स्ट्रक्चर को हम नाम दे देते हैं टेपल, और होल ऑफ टेपल्स को कहा जाता है पेरियंथ। ठीक है, पेरियंथ ये सब क्या है, ये सब टेपल है, और होल ऑफ टेपल को हम कहते हैं पेरियंथ। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है मोनोकॉट क्लास के जो फैमिली है उनका, कि मोनोकॉट क्लास के जो फैमिली होंगे उनमें आपको क्या देखने को मिलेगा, पेरियंथ, और डाइकॉट क्लास के जो फैमिली होंगे उनमें आपको देखने को मिलेगा कोरोला और कैलिक्स। दूसरा इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक मोनोकॉट क्लास के फैमिली का ये है कि मोनोकॉट के जो फैमिली है उनमें जो फ्लावर्स है वो सब फ्लावर्स ट्राइमेरस होंगे, यानी कि थ्री के मल्टीपल में पेरियंथ, एड्रोशियम, गाइनोशियम ये सब प्रेजेंट होगा। ठीक है, थ्री के मल्टीपल में, यानी कि थ्री हो गया, सिक्स हो गया, नाइन हो गया, ट्वेल्व हो गया, फिफ्टीन हो गया, एटीन हो गया, ट्वेंटी वन हो गया, ट्वेंटी फोर हो गया, ट्वेंटी सेवन हो गया, ये सब क्या है, ये सब मल्टीपल ऑफ थ्री है। तो अब देखो Liliaceae Family में ये जो फ्लोरल रिप्रेजेंटेशन है, यहाँ पे आपको पेरियंथ देखने को मिला है। रुको थोड़ा साफ कर लेता हूँ। हम्म, आपको पेरियंथ देखने को मिल रहा है। ये पेरियंथ बना होता है होल ऑफ टेपल से। टोटल छह टेपल प्रेजेंट होते हैं Liliaceae Family में। ठीक है, और होल ऑफ टेपल को हम कहते हैं पेरियंथ। थ्री प्लस थ्री के अरेंजमेंट में प्रेजेंट होते हैं। थ्री प्लस थ्री के अरेंजमेंट में क्यों, देखो टोटल सिक्स है, जिसमें से एक दो तीन टेपल जो है वो अंदर की तरफ है, और एक दो और तीन जो टेपल है वो बाहर की तरफ है। तो इसीलिए अरेंजमेंट हो गया तीन अंदर वाले टेपल के लिए और तीन बाहर वाले टेपल के लिए, इसलिए थ्री प्लस थ्री। ब्रैकेट का इस्तेमाल क्यों किया हमने, ब्रैकेट का इस्तेमाल हमने किया क्योंकि देखो ये छह के छह जो टेपल है आपस में फ्यूज्ड है, आपस में फ्यूज्ड है। और फ्यूज्ड होने के लिए यूनाइटेड है, और यूनाइटेड होने के लिए हम क्या करते हैं, जब भी यूनाइटेड होता है कोई चीज़ या फ्यूज्ड होता है तो हम ब्रैकेट से शो करते हैं उसे, तो ब्रैकेट लगा दिया। और ये सारे के सारे आपस, ये जो टेपल है आपस में फ्यूज्ड होते हैं, यूनाइटेड होते हैं और ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है। तो छह टेपल थ्री प्लस थ्री के अरेंजमेंट में ब्रैकेट है और फिर यूनाइटेड इनटू ट्यूब। बात करें एस्टिवेशन की तो हमें वेलवेट एस्टिवेशन देखने को मिलता है liliaceae family में। Liliaceae family का जो पेरियंथ है, पेरियंथ उसमें कैसा एस्टिवेशन है, वेलवेट एस्टिवेशन। वेलवेट एस्टिवेशन क्या होता है ये सब मैंने एस्टिवेशन वाले लेक्चर में समझा के रखा है, ठीक है। अब हम बात करते हैं एंड्रोशियम की। एंड्रोशियम क्या, होल ऑफ स्टेमन को हम कहते हैं एंड्रोशियम, ठीक है। टोटल छह स्टेमन प्रेजेंट है, गिन लो, one two three four five six. Three plus three वापस हमने क्यों लिखा, क्योंकि तीन स्टेमन, एक दो तीन, ये अंदर वाले टेपल से अटैच्ड है, देखो अंदर वाले टेपल से अटैच्ड है। और जो और जो तीन स्टेमन है, एक दो और तीन, ये बाहर वाले टेपल से अटैच्ड है, इसीलिए थ्री प्लस थ्री लिखा हमने। ईपीपेटलस का मतलब क्या होता है, देखो जितने भी स्टेमन है यानी कि एंड्रोशियम है वो सब किससे अटैच्ड है, टेपल से, टेपल से यानी कि पेरियंथ से। तो पेरियंथ के साथ तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पी लगा देंगे। पी पेरियंथ को शो कर रहा है और ए एंड्रोशियम को शो कर रहा है, और यहाँ पे ये ऐसा एक स्ट्रक्चर, ये ऐसा ड्रॉ कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। इसका मतलब होता है कि ये जो एंड्रोशियम है ये कैसा है, ईपीपेटलस है, यानी कि एंड्रोशियम किससे बना है, स्टेमन से, और ये सारे के सारे स्टेमन किससे अटैच है, टेपल से अटैच्ड है। यहाँ देखो टेपल से अटैच्ड है, टेपल से क्या है, अटैच्ड है, तो इसीलिए हम ऐसे एंड्रोशियम को कहते हैं ईपीपेटलस। पी और ए को ऐसे लिखते हैं, पी जो कि पेरियंथ को शो कर रहा है यानी कि whole of tepal, androecium A यानी कि होल ऑफ स्टेमन, और ऐसे यहाँ पे ये सिंबल बना देते हैं। ये दर्शाता है कि एंड्रोशियम कैसा है, ईपीपेटलस है। नेक्स्ट अगर हम बात करें गाइनोशियम की तो ट्राई कार्पिलरी होते हैं। देखो सब थ्री के मल्टीपल में, थ्री के मल्टीपल में ट्राई कार्पिलरी, तीन कार्पल का बना होता है हमारा गाइनोशियम liliaceae family के मेंबर में। सिनकार्पस होते हैं यानी कि तीनों के तीनों कार्पल जो होते हैं वो आपस में क्या होते हैं, फ्यूज्ड होते हैं, आपस में अटैच्ड होते हैं। ओवरी सुपीरियर होता है, थैलेमस के ऊपर प्रेजेंट होता है। ओवरी का जो पोजीशन है वो थैलेमस के ऊपर होता है, इसीलिए ओवरी जो है वो सुपीरियर है। ये कौन कोई बेचने वाला आ गया, <laughs> छोड़ो। अब ये देखो प्लेसेंटेशन, बात करें प्लेसेंटेशन की तो एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है, एक्साइल प्लेसेंटेशन, ठीक है।
मैंने प्लेसेंटेशन तुम्हें बढ़ा के रखा है, क्या होता है, एक्साइल प्लेसेंटेशन होता है, ट्राइलोक्यूलर ओवरी होता है विथ मेनी ओव्यूल्स। ओव्यूल्स कैसा होता है, ट्राइलोक्यूलर, तीन चैम्बर में डिवाइडेड होता है ovule, trilocular with many ovules, बहुत सारे ओव्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। तो गाइनोशियम कैसा है, ट्राइकार्पिलरी है, तीन कार्पल का बना है, सिनकार्पस मतलब तीनों के तीनों कार्पल आपस में फ्यूज्ड है। ओवरी कैसा है, सुपीरियर है। प्लेसेंटेशन की बात करें तो एक्साइल प्लेसेंटेशन है, ट्राइलोक्यूलर ओवरी होता है विथ मेनी ओव्यूल्स। ओवरी कैसा है, तीन चैम्बर में डिवाइडेड है, ट्राइलोक्यूलर है और बहुत सारे ओव्यूल्स प्रेजेंट है। तो ये हमने बात कर ली फ्लोरल रिप्रेजेंटेशन की, फ्लोरल डायग्राम की liliaceae family की। अब एक बार फ्लोरल फॉर्मूला देख लेते हैं। फ्लावर कैसा होता है, ब्रैक्टेट होता है, ब्रैक्टेट, ठीक है। और सिमेट्री कैसा होता है फ्लावर का, रेडियल सिमेट्री होता है। ब्रैक्टेट, ई ब्रैक्टेट मैंने आप लोग को पहले से पढ़ा के रखा है। सिमेट्री होता है कैसा, रेडियल सिमेट्री होता है, यानी कि एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री होता है फ्लावर का। बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। और बात करें पेरियंथ की तो देखो थ्री प्लस थ्री का अरेंजमेंट है, छह टेपल है, थ्री प्लस थ्री और सब आपस में फ्यूज्ड है, इसीलिए यहाँ पे मैंने ब्रैकेट लगा दिया। एंड्रोशियम की बात करें तो देखो थ्री प्लस थ्री, तीन स्टेमन जो है वो अंदर वाले इनर टेपल से अटैच्ड है और तीन स्टेमन जो है वो बाहर वाले टेपल से अटैच्ड है। और यहाँ पे फिर हमने ये ऐसा ये बना दिया जो कि दर्शाता है कि एंड्रोशियम कैसा है, एपीपेटलस है, यानी कि टेपल और स्टेमन जो है आपस में अटैच्ड है। ये गाइनोशियम, गाइनोशियम के नीचे हमने लाइन ड्रॉ कर दिया जो कि दर्शाता है कि ओवरी कैसा है, सुपीरियर है, ठीक है। और थ्री, तीन कार्पल का बना हुआ है, तीन कार्पल इसलिए थ्री लिखा, और जो कि ये सिन कार्पस यानी कि तीनों कार्पस आपस में फ्यूज्ड है, तो अगेन फ्यूजन के लिए हमने ब्रैकेट का इस्तेमाल किया। तो ये हमने फ्लोरल फॉर्मूला देख लिया liliaceae family का फॉर्मूला, और यहाँ पे हमने फ्लोरल डायग्राम देख लिया। Now let's talk about the examples of Liliaceae family. Ornamental, सजावट के काम आते हैं टुलिप और ग्लोरियोसा, ठीक है। ये जो दो एग्जाम्पल है liliaceae family के, दो मेंबर है liliaceae family के, ये सजावट के काम आते हैं, डेकोरेशन के काम, ऑर्नामेंटल्स, ठीक है। Source of medicine, source of medicine aloe, aloe जो है वो liliaceae family का मेंबर है जो कि as a source of medicine use होता है, दवाइयाँ ये सब बनाने में, ठीक है। Vegetable asparagus, it is again a member of Liliaceae family जो कि एज अ वेजिटेबल हम लोग यूज करते हैं, खाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने liliaceae family किया कंप्लीट, यहाँ पे लेक्चर होता है समाप्त। तो गाइज यहीं पे लेक्चर खत्म होता है। आई होप तुम्हें लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, Neetology को Social Media पे फॉलो करना, INSTAGRAM पे, FACEBOOK PAGE पे, TWITTER पे और TELEGRAM पे जो चैनल है Neetology का, इसको जाके ज्वाइन करो। यहाँ पे मैं नोट्स अपलोड करता हूँ तो यहाँ तुम, यहाँ से तुम्हें नोट्स मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Neetology का जो चैनल है इसको सब्सक्राइब करो। यहाँ पे तुम्हें चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिले। और अगर तुम्हें और भी Neetology के वीडियोस देखने हैं तो यहाँ वॉच मोर के नीचे शो कर रहा होगा, उस पर क्लिक करो, Neetology के और भी वीडियोस देखो, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करो। तो चलो नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, bye, thank you, take care.